इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Clobe 10 Tablet बेंजोडाइजेपाइन नामक दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। इसका उपयोग मिर्गी यानी कि दौरे और गंभीर चिंता के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य और अत्यधिक गतिविधि को दबाने का काम करता है। Clobe 10 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। हालांकि इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें क्योंकि इसमें आदत बनने की उच्च क्षमता होती है। यदि आप एक खुराक से चूक गए हैं तो याद आते ही इसे ले लें और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स समाप्त करें। यह महत्वपूर्ण है कि यह दवा आपके डॉक्टर से बात किए बिना अचानक बंद न हो क्योंकि इससे दौरे पड़ने की आवृत्ति बढ़ सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में थकान, गाली गलौज, बुखार, खांसी, लार आना, कब्ज और यूरिन पास करने में कठिनाई शामिल हैं। इससे चक्कर और नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। यदि आप त्वचा पर या अपने मुंह के अंदर छाले देखते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करना महत्वपूर्ण है। यदि आप लंबे समय से यह दवा ले रहे हैं तो रक्त और यकृत के कार्यों की नियमित निगरानी की आवश्यकता हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।